अगर आप लोगों ने वीडियो देखी है तो मेरे ख्याल से फंक्शन पे इनफ क्लियर
देखिए सर।
देखिए सर।
हो गया होगा, है ना। बाकी एक छोटा मोटा डिस्कशन कर लेते हैं फंक्शन के लिए। मान लीजिए आपको क्या करना होता है, यहाँ पे रिकर्सिव फंक्शन डिस्कस नहीं है ना, तो रिकर्सिव फंक्शन का एक एग्जांपल आपको दे देता हूँ यहाँ पे, तो फंक्शन के साथ साथ रिकर्शन का भी हो जाएगा, है ना।
हाँ सर क्वेश्चन।
तो फंक्शन, ठीक है बच्चों, फंक्शन आपको पता है, वहां पे शायद ये डिस्कशन हो रखा है कि नहीं कि दो तरीके के फंक्शन होते हैं, कौन कौन से, इनबिल्ट फंक्शन, ठीक है, और यूजर डिफाइंड फंक्शन, ठीक है। इनबिल्ट फंक्शन में आपने बहुत सारे फंक्शंस कर लिए हैं, जैसे इनबिल्ट फंक्शन का एग्जांपल क्या है, स्कैनएफ हो गया, है ना, प्रिंटफ हो गया, क्लियर स्क्रीन, गेट सी एच, है ना, get C H E, gets, string के इतने सारे फंक्शन करे, मैथ्स डॉट एट में पावर फंक्शन होता है, ये सब बहुत सारे फंक्शंस हैं जिसके एग्जांपल्स आपने यहाँ पे देख लिए होंगे, है ना। यूजर डिफाइंड के सुबह हमने अपने खुद के फंक्शन भी बनाए स्ट्रिंग में जो हमने देख लिया, और जो वीडियोस मैंने आपको कही है उसके अंदर भी आपने आठ नौ फंक्शंस तो बना रखे हैं, वो वहां से देख लिए होंगे, ठीक है। तो बेसिकली हमारा यहाँ पे पॉइंट था, इनबिल्ट फंक्शन अगर हम कभी यूज करते हैं तो हम क्या कर लेते हैं, वो फंक्शन बना बनाया है उसको यूज करने के लिए डायरेक्टली उसकी हेडर फाइल, लाइक आपको स्कैनएफ यूज करना है तो आप क्या करते हैं, ऊपर लगा लेते हैं हैश इंक्लूड, क्या इंक्लूड कर लेते हैं आप, S T D I O dot H. S T D I O dot H का मतलब होता है स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट, ठीक है। तो आप प्रिंटफ स्कैनएफ इसके थ्रू ही यूज कर सकते हैं। पीओडब्ल्यू यूज करना होता तो आप कौन सी अटैच कर सकते थे, मैथ डॉट एच। ये बातें क्लियर हैं? बोलिए, कोई एक अनम्यूट कर लीजिए खुद को।
हाँ सर।
इसके बाद यूजर डिफाइंड फंक्शंस आपने पढ़ने के लिए हमने फंक्शन के लिए कि तीन चीजें हमने जानी थी कि फंक्शन का हम क्या, क्या देना होता है, फंक्शन प्रोटोटाइप, है ना। आप जब मान लो कोई हेडर फाइल नहीं इंक्लूड करते, आपने एरर भी मैंने कल के क्लास में भी दिखाई थी एक दो बार कि कौन सी एरर आती है, फंक्शन, जैसे हम गेट सी एच में देख रहे थे कि function get C H must have a prototype, वो एरर आ रही थी, है ना। तो फिर हमने कोनियो लगा लिया था, कोनियो मतलब कंसोल इनपुट आउटपुट, और वो एरर दूर हो गई थी।
हाँ सर।
फिर फंक्शन को कॉल, फंक्शन कॉल तो नॉर्मली वही होता है जैसे कि आप वहां पे करते हैं कॉल, कौन सा नॉर्मल फंक्शन को, मतलब इनबिल्ट को कॉल करते हैं। और यहाँ पे चूंकि हम फंक्शन खुद बना रहे हैं तो हमें फंक्शन की डेफिनेशन भी खुद देनी पड़ती है। बात समझ में आ गई, क्लियर? एक छोटा सा फंक्शन स्टिल यहाँ पे बना लेते हैं हम, ठीक। आज प्रदीप वो भी कराना है यार, स्टोरेज क्लासेस याद दिला देना, स्टोरेज क्लासेस मैं लिख लेता हूँ तो वो याद रहेगी, बाकी पीछे आ जाता है।
हाँ सर।
मेन पे हमने क्या कर लिया, इंट, मान लो मुझे एक प्रोग्राम बनाना है दो नंबर के एवरेज का, इंट ए कॉमा बी कर दिया मैंने, ठीक है, ओके। और सी ले, या मान लो एक एवरेज नाम का फंक्शन मैंने ले लिया, वेरिएबल सॉरी, ठीक है।
हाँ सर।
मुझे अगर एक फंक्शन बनाना है जो दो नंबर का एवरेज कैलकुलेट करे, ठीक है, तो मैंने क्या दिया फंक्शन का नाम, मान लीजिए एवीजे नाम दे रहा हूं मैं। इसके आगे मुझे फंक्शन प्रोटोटाइप्स डिस्कस करने हैं दो चार तरीके के, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये भी याद आ गया तो ये भी कर लेते हैं, फंक्शन प्रोटोटाइप्स, ठीक है, ये भी देखेंगे कुछ के बनाने। फंक्शन प्रोटोटाइप क्या होता है, फंक्शन प्रोटोटाइप के अंदर क्या क्या चीज देते हैं, चार चीज देते हैं। पहला नेम ऑफ द फंक्शन है ना, नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट कितने लेगा, फिर सारे आर्ग्यूमेंट का टाइप, आर्ग्यूमेंट का टाइप एक तरीके से आप कह सकते हैं, और फोर्थ चीज है रिटर्न टाइप क्या रहेगा, है ना। अब जैसे मैंने फंक्शन का नाम मान लो मैं खुद बना रहा हूं तो मेरी मर्जी, मैं एवरेज नाम का रखना चाह रहा हूं, ठीक है। इसके अंदर दो वैल्यू पास कर रहा हूं मैं, कैसी वैल्यूज पास कर रहा हूं, इंटीजर टाइप की। रिटर्न टाइप इन दोनों को जोड़ के, अब ये आपकी मर्जी है बच्चों, आपको फ्लोट वैल्यू रिटर्न करानी है कि इंटीजर करानी है, बताओ क्या चाहते हैं हम, फ्लोट वैल्यू रिटर्न कराएं कि जोड़ के पूरा पूरा एवरेज निकालें, तो हम फ्लोट कर, कर लेते हैं। इसको पढ़ने का तरीका क्या होगा प्रदीप, एवीजी यानी एवरेज इज ए फंक्शन जिसके अंदर क्या होगा, दो आर्ग्यूमेंट्स होंगे, दोनों आर्गुमेंट कैसे हैं, इंटीजर टाइप के हैं, और रिटर्न टाइप क्या है इसकी, फ्लोट है, फ्लोट है, रिटर्न टाइप फ्लोट है।
इंटीजर टाइप की।
तो आप ये इस तरीके से फंक्शन का प्रोटोटाइप को हम रीड करते हैं कि AVG is a function which will receive two arguments of integer type and it will return a float value, that's it.
float.
Okay, अब देखो <clears throat> फंक्शन, अब मान लीजिए ये फ्लोट नाम का बना हुआ है, इस चीज को क्या बोलते हैं, फंक्शन का प्रोटोटाइप। ये आपने वीडियोस में देख लिया होगा, बट स्टिल एक बार जब कर रहे हैं तो यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। फिर यहाँ पे मैंने क्या किया, सिंपल एवीजी मान लो। अब देखो बच्चों यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो रही है, क्या प्रॉब्लम हो रही है, मैंने वेरिएबल का नाम भी क्या रखा है एवरेज, और फंक्शन का नाम भी क्या रख लिया है एवरेज। ये नहीं रखा जा सकता, समझ में आई कि नहीं आई, बोलो भाई। दो चीजों के नाम कॉमन कैसे हो जाएंगे, वेरिएबल का नाम और इसका नाम, तो इसका नाम कुछ और देना पड़ेगा।
हाँ सर।
तो मान लो ए वी आर जे दे देता हूं, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने क्या नाम दे दिया, A V R G. Okay, अब मैंने क्या किया इसके लिए ए वी जी और अंदर पास कर दिया ए को और बी को। अभी मैंने रीड भी नहीं किया, एक काम कर लिए, पहले रीड कर लीजिए किसकी वैल्यू को, scan F percent D percent D, A की वैल्यू और बी की वैल्यू को यहाँ पे आप रीड कर लीजिए। तो जो भी आप ए और बी में देंगे, अब नीचे फंक्शन कॉल होगा, एवीजे फंक्शन को आप कॉल करेंगे और वो ए और बी की वैल्यू से कॉल हो जाएगा। जो भी अभी यहाँ पे इस चीज को डिस्कस कर लेंगे। परसेंट एफ लगा के आप ए वी आर जी बंद। बच्चों आपको दो चीज हमेशा ध्यान रखनी है। पहली बात, फंक्शन ऑलवेज रनिंग कहाँ से स्टार्ट होती है? मेन से। चाहे जितने दुनिया भर के फंक्शन हो आपके प्रोग्राम के अंदर, हमेशा रनिंग कहाँ से स्टार्ट होगी?
जी सर।
मेन के अंदर से। दैट मीन्स मेन आपका डिसाइड करता है वर्क फ्लो क्या होगा या फ्लो ऑफ कंट्रोल क्या होगा, मेन डिसाइड करता है। क्लियर है ये बात? <clears throat> ठीक है।
जी।
मैंने ये पहले भी कराया हुआ है आपको, जब हमने स्टार्टिंग किया था बेसिक्स में, वहां पे भी डिस्कस की थी ये बात को कि एटलीस्ट हमारे पास एक प्रोग्राम में एक फंक्शन जरूर होता है। वो फंक्शन का नाम क्या होता है? मेन। और प्रोग्राम कितने फंक्शन रख सकता है मैक्सिमम? नो लिमिट। मिनिमम एक तो जरूर होगा, क्योंकि मेन का होना जरूरी है। हमेशा प्रोग्राम की रनिंग कहाँ से स्टार्ट होती है? मेन से। तीसरी बात, जब भी फंक्शन कॉल होता है आप क्या करते हैं? फंक्शन की डेफिनेशन पे जाते हैं, और जब फंक्शन की डेफिनेशन खत्म होती है वापस आप कहाँ आते हैं? जहां से फंक्शन कॉल हुआ था। आप लोगों ने डेटा स्ट्रक्चर सबने किया था, तो वहां पे सेम चीज हो रखी थी। डेटा स्ट्रक्चर में मैंने बताया था ना, फंक्शन कॉलिंग के लिए आप किस डेटा स्ट्रक्चर का यूज करते हैं? किस डेटा स्ट्रक्चर का यूज करते हैं बताइए?
स्टैक।
स्टैक का यूज करते हैं, है ना। तो जब फंक्शन कॉल होता है आप इसका एड्रेस पुश करते हैं स्टैक के अंदर। जब फंक्शन खत्म हो जाता है आप वापस से कहाँ जाते हैं? जहां से आपने स्टैक को कॉल किया था, मतलब फंक्शन को कॉल किया था, तो स्टैक से आपको वापस से वो एड्रेस मिल जाता है। ये बात क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है, मेन से आपका रनिंग स्टार्ट होगी। ये क्या करेगा, मेमोरी में एक ए नाम का वेरिएबल बना देगा, एक बी नाम का बना देगा और एक बना देगा ए वी आर जी नाम का वेरिएबल। नीचे आएंगे, ये प्रोटोटाइप है, ये कंप्यूटर मतलब कंपाइलर को बता देगा कि ए वी जे नाम का फंक्शन मैं यूज करूंगा, इसमें दो वैल्यू पास करूंगा और रिटर्न क्या करूंगा, एक फ्लोट वैल्यू। नीचे आएंगे, स्कैन कर रहे हैं ए और बी को, तो मान लीजिए आप कोई भी दो वैल्यू रीड करा लीजिए, मान लीजिए मैंने दे दी दस और बीस, ओके। अब नीचे आएंगे, एवीजे फंक्शन कॉल होगा। फंक्शन कॉल होता है तो बच्चों कहाँ जाता है, डेफिनेशन के अंदर। तो ये जब फंक्शन कॉल होगा आप डेफिनेशन पे जाएंगे। अब यहाँ पे डेफिनेशन लिख लीजिए। डेफिनेशन बच्चों एक चीज और ध्यान रखनी है, कभी भी कोई भी फंक्शन दूसरे फंक्शन के अंदर डिफाइन तो हो सकता है, सॉरी कॉल तो हो सकता है, लेकिन डिफाइन नहीं हो सकता। जैसे मैं इस फंक्शन को डिफाइन कर रहा हूं तो मेन के ब्रैकेट के बाहर डिफाइन कर रहा हूं किसको, एवरेज नाम के फंक्शन को। इसके अंदर मान लीजिए मैंने ले लिया int x comma int y, और मैं फ्लोट लगाने के बच्चों क्या करना है सिर्फ आपको, मान लीजिए मैंने यहाँ फ्लोट टाइप का कोई वेरिएबल लिया m, और मैंने m इक्वल्स टू क्या कर दिया, x plus y upon two point zero कर दिया। आपको पता है टू पॉइंट जीरो क्यों करना पड़ा, क्योंकि इंटीजर अपॉन इंटीजर रिजल्ट क्या हो जाता है, इंटीजर, इसलिए हमने टू पॉइंट जीरो किया है।
Then आप क्या कर देंगे, रिटर्न कर देंगे किसकी वैल्यू को, एम की वैल्यू को। पहले एक बार फंक्शन चला के देख लेते हैं। यहां तक हम चला चुके थे, नीचे आएगा A V J function call होगा ए कॉमा बी से। तो बच्चों जब फंक्शन कॉल होता है जाता है अपनी डेफिनेशन पे। ये चीज है आपकी फंक्शन की डेफिनेशन, फंक्शन की क्या है ये डेफिनेशन है। ओके, अब यानी फंक्शन की वर्किंग क्या है, ए की वैल्यू गई एक्स को, एक्स नाम का वेरिएबल बनेगा, एक्स के अंदर चला जाएगा दस, वाई के अंदर चला जाएगा बीस। फ्लोट एम, एम नाम का वेरिएबल बनेगा, एम के अंदर आप क्या कर रहे हैं बच्चों, डाल रहे हैं एक्स प्लस वाई को जोड़ के, एक्स और वाई की वैल्यू फिलहाल दी थी आपने दस और बीस, दोनों जोड़ के दो से डिवाइड होगा, वो भी टू पॉइंट जीरो से, तो thirty upon two point zero result क्या होगा बच्चों, मान लीजिए अगर यहाँ पे हम ट्वेंटी ना देके इसको ट्वेंटी वन दे देता अगर मैं, तो यहाँ पे इसकी जगह क्या आ जाता बच्चों, ट्वेंटी की जगह ये भी क्या हो जाता, ट्वेंटी वन हो जाता। और thirty one upon two point zero जब आप करते तो आपको मिल जाता fifteen point five zero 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 zero. अब आपने क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया एम को। रिटर्न होके कहाँ जाएगा, जहां से फंक्शन कॉल हुआ था, तो ये एम की वैल्यू रिटर्न होके यहां आ जाएगी इस पूरे की जगह। अब यहाँ पे क्या आ गया, पंद्रह पॉइंट पांच, वो किसके अंदर चला जाएगा, ए वी आर जे में, तो क्या आ गया फिफ्टीन पॉइंट फाइव, आप प्रिंट कर सकते हैं। तो ये आपने अपना खुद का फंक्शन बनाया एवरेज नाम का। जब भी आप इसे अब दो वैल्यू देंगे ना, कितनी भी बार, तो आपको बार बार करने की जरूरत नहीं है कैलकुलेशन, आप जस्ट इस फंक्शन में वैल्यू दीजिए, आपको एवरेज कैलकुलेट होके मिल जाएगा। ये बात क्लियर हो गई भाई सभी को? हेलो बोलिए, ये बात क्लियर है आकांक्षा?
हाँ सर।
क्लियर है सागर? ओके। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इस फंक्शन में डेफिनेशन का मतलब क्या है, प्रोटोटाइप का मतलब क्या है, और फंक्शन कॉलिंग, फंक्शन कॉलिंग कहाँ पे है, यहाँ पे। ये चीज क्या कहलाती है, फंक्शन कॉल, जहां पे आप फंक्शन में वैल्यू देके कॉल कराते हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट लिखने थे, वो पॉइंट लिख लेते हैं। Every C program must have at least one function. हर किसी में कितना फंक्शन होगा, एक फंक्शन तो जरूर होगा। क्या नाम है उस फंक्शन का, मेन। समझ में आ गया कि नहीं? यानी कितने फंक्शन होंगे, कम से कम एक फंक्शन तो जरूर होगा। ये पॉइंट के लिए इंपॉर्टेंट है। ऑलवेज कंपाइलेशन कहां से स्टार्ट होनी है, बिगिंस विद मेन। मतलब देखो, हो सकता है आप प्रोग्राम में बहुत सारे फंक्शन पड़े हो, जैसे इस पिछले प्रोग्राम में देखोगे तो एक तो मेन फंक्शन और एक बाहर एवरेज नाम का फंक्शन भी बना हुआ है, ठीक है। इस फंक्शन को जरूरी नहीं है मेन के नीचे डिफाइन करना, आप ऊपर भी कर सकते थे, मेन के अंदर नहीं कर सकते। तो अगला पॉइंट आप ये लिख सकते हैं, function can be defined बिलो और अबव मेन, मेन या एनी फंक्शन और एनी फंक्शन। भाई अभी तो एक ही फंक्शन बना हुआ, हो सकता है मेरे प्रोग्राम में बीस फंक्शन बन रखे हो, तो कोई भी फंक्शन किसी भी जगह पे कितनी भी जगह पर आप कर सकते हैं, मतलब उसको कहीं पे भी मेन या किसी भी फंक्शन के ऊपर नीचे कहीं पे भी डिफाइन कर सकते हैं। क्लियर हो गया ये पॉइंट भी प्रदीप?
हाँ।
बोलो। No function can be defined defined inside another function. बच्चों फंक्शन के अंदर आप दूसरे फंक्शन को डिफाइन नहीं कर सकते किसी भी फंक्शन को, वेरी इंपॉर्टेंट है ये, एरर है वरना। क्लियर हुई? डेफिनेशन हमेशा बाहर ही देंगे। जैसे इस प्रोग्राम में आप देखें, मैंने एवरेज फंक्शन को, स्कैनएफ फंक्शन को, प्रिंटफ फंक्शन को, इन सभी फंक्शंस को यूज किया है मेन के अंदर। क्लियर है? लेकिन डेफिनेशन देखो, एवरेज की डेफिनेशन भी मैंने बाहर दी है, स्कैनएफ प्रिंटफ की भी डेफिनेशन बाहर ही कहीं दे रखी है ऑलरेडी उसकी हेडर फाइल में। समझ में आई? किसी भी फंक्शन को दूसरे फंक्शन के अंदर हम डिफाइन नहीं कर सकते। और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है?
तो भैया प्रोटोटाइप जो है फंक्शन का वो कर सकते हैं हम।
एनी क्या
फंक्शन प्रोटोटाइप कर सकते हैं हम मेन के अंदर।
फंक्शन देखो मेन के अंदर सभी के प्रोटोटाइप बताने पड़ेंगे। अगर आप अपने प्रोग्राम में बीस फंक्शन भी यूज कर रहे हो ना, सबसे पहले मेन में बताना पड़ेगा मैं इस प्रोग्राम में ये ये फंक्शन यूज कर रहा हूँ।
हम्म।
सी में बेसिकली ये चीज जरूरी होती है, सी में जो भी आप यूज करते हैं वो सबसे पहले डिफाइन करना होता है यहीं पे। सी और सी प्लस प्लस में बेसिकली एक डिफरेंस है, आप टर्बो सी प्लस प्लस का कंपाइलर यूज करते हैं यूजुअली। अगर आप टर्बो सी करें ना केवल, तो जैसे अभी हम आपने सी प्लस प्लस में कभी काम किया हो अगर, जैसे किया ही होगा, तो आप क्या करते हैं मेन, मान लो आपने यहाँ पे लिखा इंट ए कॉमा बी, है ना, यहाँ पे कुछ काम कर रहे हैं, यहाँ पे मुझे जरूरत पड़ी किसी एम नाम के वेरिएबल की, फ्लोट चाहिए था, तो आप यहाँ के यहाँ भी यूज करके इसके अंदर कुछ डालना चाह रहे हैं कर सकते हैं।
हम्म।
क्लियर हुई बात?
हम्म। हम्म,
लेकिन अगर टर्बो सी के कंपाइलर में यूज करते तो ये चीज एरर हो जाती।
हाँ वहाँ पे इनिशियलाइज ऊपर होता है।
टर्बो सी में एरर है, टर्बो सी प्लस प्लस में ओके है, क्योंकि टर्बो सी में क्या कहते हैं, जित, जितना भी कुछ बनाना है सब पहले बना लो, जो जो आपको चाहिए इस पूरे प्रोग्राम में उस सबको यहाँ पे डिफाइन करो पहले, बाद में अपने प्रोग्राम का काम करना। टर्बो सी प्लस प्लस क्या कहता है, जहां पे जरूरत है वहां पे भी क्रिएट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम एट ऑल, ठीक है। लेकिन फंक्शंस के प्रोटोटाइप आप जो देते हैं वो शुरू में डिक्लेयर करने पड़ेंगे आपको, जिससे देख अब यहाँ पे प्रोग्राम को फंक्शन को पता रहना है। अभी एवीजी आप यूज कर रहे हो, जैसे आप हेडर फाइल शुरू में बताते हो ना, अब प्रोग्राम में आप जहां मर्जी उस किसी भी फंक्शन को यूज करो, बट शुरू में आप हेडर फाइल अटैच कर देते हो ना, तो उससे मान लो अब जैसे स्कैनएफ आ रहा है, आपने हेडर फाइल नहीं लगा रखी, लगा रखी है तो उसको पता है अच्छा स्कैनएफ क्या चीज है, क्योंकि इसकी हेडर फाइल से उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी।
जी। हाँ जी।
अब देखो आप एवीजे यूज कर रहे हो तो ऊपर आपने इसको डिफाइन कर रखा है ना, इसका प्रोटोटाइप दे रखा है, तो इसको पता है एवीजी क्या चीज है, कि इसे पता है एवीजी एक फंक्शन है, ओके जी।
हम्म।
अब मान ले अगर आकांक्षा मैं ये करना चाहता, मान ले कोई एक प्रोग्राम बनाता मैं फॉर एग्जांपल, मान ले उसके अंदर पीओडब्ल्यू और एवीजे पास कर रहा होता तो हो जाता। इसे पता है ये तो फंक्शन है भाई, इसके अंदर तो दो वैल्यू पास होनी है, ये काम तो करना अलाउ ही नहीं है, तो पावर एवीजे कोई वेरिएबल थोड़ी है इसलिए, ठीक है।
जी।
तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी तो हमने ये कर रखा था एवीजे फंक्शन और इसके अंदर क्या पास कर रखा था ए और बी, तो फंक्शन की प्रोटोटाइप तो यहाँ पे देनी है। अब यहाँ पे क्या बता रहा था मैं, एनी फंक्शन, कोई भी फंक्शन आपका can be used inside any function, ऐसा लिख सकते हैं आप, एनी अदर फंक्शन। कोई भी फंक्शन बच्चों किसी भी फंक्शन के अंदर यूज हो सकता है, कोई भी फंक्शन, ठीक है, डिफाइन नहीं कर सकते, यूज कहीं पे भी कर सकते हैं और कितनी भी बार कर सकते हैं।
क्या?
क्लियर हुई ये बातें? तो ये छोटी छोटी बातें हैं बट जिसका आपको ख्याल रखना है। फंक्शन, एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। फंक्शन को किसी भी फंक्शन के अंदर डिफाइन नहीं कर सकते। और always compilation begins with main, ये आपको समझना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपने डेटा स्ट्रक्चर चूंकि हमने पहले पढ़ लिया तो आपको क्लियर ही है, whenever a function will be called या whenever you call a function, ऐसा लिख सकते हैं आप, whenever you call a function, ठीक है, तो कहाँ जाते हैं हम इसकी, कंपाइलर कहाँ जाता है, goes to its definition part, ठीक है, डेफिनेशन पार्ट पे जाता है। और किसकी हेल्प से जाता है, जाता है, with the help of stack. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, स्टैक की हेल्प से ये काम होता है, ठीक है। हम सी प्लस प्लस पढ़ेंगे, उसके अंदर एक कॉन्सेप्ट होता है इनलाइन फंक्शन का, जब वो पढ़ेंगे तब वो चीज बताऊंगा, वहां पे इनलाइन फंक्शन क्या होता है, वो भी काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। और जब डेफिनेशन एंड होती है तो वापस आप कहाँ जाते हैं, जहां से आपने स्टैक इसको कॉल किया था। ये इंपॉर्टेंट बातें हैं फंक्शन के बारे में, तो यहां से आप ये चीजें कर सकते हैं। क्लियर? ये नॉर्मल था, इसका जरूरत नहीं है, स्लाइड को हटा देते हैं। ओके, अब ये कुछ फंक्शन प्रोटोटाइप हमें डिस्कस कर लेने हैं। जैसे ये अब आपको मुझे बताने हैं इसका मतलब क्या है। जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं वॉइड, मान लीजिए सम इंट कॉमा फ्लोट। इसको पढ़ने का तरीका क्या होगा सागर? देखो लैंग्वेज थोड़ी बहुत ऊपर नीचे अलग थलग हो सकती है जब आप पेपर में भी देखते हैं, और इस पे प्रोटोटाइप से बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, लेकिन पढ़ने का तरीका मोर और लेस सेम ही रहता है।
बताइए। यहाँ पे क्या है बच्चों?
सर सम
हाँ बताइए, ट्राई करो।
सम एक फंक्शन है जिसके दो आर्ग्यूमेंट्स हैं एक इनकी एक इंटीजर और फ्लोट आर्ग्यूमेंट सर जो रिटर्न कर रहे हैं वो वॉइड मतलब रिटर्न नहीं करे कुछ भी।
हाँ हाँ वो कुछ नहीं रिटर्न कर। हाँ तो sum is a function which will return two arguments, one is integer one is float and it will not return anything, है ना?
हाँ।
समझ में आती है बात? क्लियर? अब अगर मैं इस काम को ऐसे करता सम इंट कॉमा इंट और मैं रिटर्न कर दूं बच्चों इंट स्टार, इसका मतलब क्या है?
हाँ सर।
सम एक फंक्शन है जो क्या कर रहा है, दो इंटीजर्स को रिसीव कर रहा है, यानी sum is a function which will receive two integer type arguments and it will return a integer pointer.
आर्ग्यूमेंट हाँ sir.
क्या रिटर्न कर रहा है? एक इंटीजर पॉइंटर रिटर्न कर रहा है।
पॉइंटर।
क्लियर हुई बात? अब अगर मैं ऐसा लिख
जी।
हाँ सर।
देता int sum int star comma int star, इसका मतलब है सम एक फंक्शन है which will receive two integer type pointers, मतलब दो इंटीजर टाइप पॉइंटर रिसीव कर रहा है और रिटर्न कर रहा है एक इंटीजर वैल्यू।
हाँ सर।
समझ में आई बात कि नहीं?
जी।
हाँ।
ठीक है। और बच्चों कभी कभी आपको ये ऐसा भी देखने को मिल सकता है, इंट स्टार पी इसके साथ है पॉइंटर के साथ, इंट कॉमा इंट। बच्चों ये पता क्या खेल है यहाँ पे, ये जो है ना पी, पी क्या है? P is a pointer to a function. देखो ये स्टार इसके साथ था तो ये रिटर्न टाइप है, है ना? यहाँ पे ये स्टार क्या है?
हम्म।
पी के साथ, तो अब पी नाम नहीं है बच्चों, स्टार पी। अब ये पी ही जरूरी नहीं है यार, मैं पी का नाम चेंज कर देता हूँ, कभी तुम पी से कंफ्यूज हो। मैं स्टार सम भी लिख दूं ना, ठीक है, मैंने स्टार सम लिख दिया, तो here sum is a pointer to a function. ये क्या है बच्चों? Sum is a pointer to a function. Sum क्या है? सम नाम का वेरिएबल जो है ये पॉइंटर टू ए फंक्शन है, और वो फंक्शन कैसा है? Which will receive receive two integer arguments, ठीक है, एंड रिटर्निंग एन इंटीजर।
और
समझ में आ रही है बच्चों? क्लियर हुआ ये डेफिनेशन?
सर।
प्रोटोटाइप रीड करने पे भी कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो ये चीज ध्यान रखनी है। क्लियर हुआ? बस और क्या घुमा के पूछेगा कभी कभी, या तो ये स्टार पहले लगा देगा, ये स्टार इसके साथ लगा देगा, बाकी अंदर की चीजें तो पता ही है, इसमें कौन सा बड़ी बात है भाई। अंदर एक आर्गुमेंट दे देगा, दो दे देगा, तीन दे देगा, एक भी नहीं देगा, तो उससे कोई मसला थोड़ी है। मसला है रिटर्न टाइप वाले से या यहां वाले से। समझ में आ गई? मतलब ये दोनों आपके पेपर के पर्पज से इंपॉर्टेंट है। ओके, अब देखो कुछ और एरे में भी ये चीजें इंपॉर्टेंट थी। अब अगर मैं लिख रहा हूं इंट ए ऑफ टेन, इसका मतलब क्या है? ए, इसे थोड़ा इधर लिखते हैं, इंट ए ऑफ टेन, जितना कुछ मुझे ध्यान आ रहा है मतलब उस तरीके की कोशिश, क्योंकि इधर ये ध्यान आया तो कभी कभी एरे में पूछ लेता है। इधर लिख सकते हो A is an array of ten integers. समझ में आ रही है बच्चों?
हम्म।
हाँ सर।
अब अगर ये आ जाता है int star a of ten, इसका मतलब पता है क्या है? देखो यहाँ पे थोड़ा स्पेस है, इंट स्टार के बाद ए ऑफ टेन लिखा हुआ है, समझ रहे हो? इसका मतलब a is an array, a तो क्या है, एक एरे है ऑफ टेन इंटीजर पॉइंटर्स, समझ रहे हो? इसकी हर लोकेशन पे क्या पड़ा है, एक इंटीजर पॉइंटर पड़ा है, इंट स्टार पड़ा है। समझ रहे हैं आप बात की नहीं? बोलिए बच्चों,
जी।
क्लियर हो रही है ये बात? अब इसी चीज को वह ऐसे भी कर सकता था, स्टार ए थोड़ा अलग लिख दे इसके साथ इधर। तो अब इधर ए क्या है बच्चों? अब स्टार अगर इसके साथ है तो मतलब a is a pointer, a क्या है, एक पॉइंटर है टू एन एरे, एक एरे के लिए जिसके अंदर which is having ten integers.
एक point ten into
भाई उसके अंदर तो सिंपली टेन इंटीजर्स ही पड़े ना। अरे यार जैसे मान लो ये एक्स नाम का होता है ना, और मान लीजिए मैं एक्स का एड्रेस उठा के, एक्स का एड्रेस क्या, नाम तो खुद एक पॉइंटर होता है, मैं इंट स्टार पी में डाल दूँ, है ना, तो आप यहाँ पे फिर स्टार पी यूज कर सकते हैं ना एक्स की जगह। तो यहाँ पे क्या हो गया, पी एक हो गया कि नहीं, पी एक पॉइंटर हो गया टू एन एरे, जिसके अंदर क्या थे, अब देखो बेसिकली एक्स कैसा था, एक्स एक एरे था जिसके अंदर दस वैल्यू थी और दस की दस कैसी थी, इंटीजर थी। बस यहाँ पे अगर मैं इसे स्टार ए लिखता हूं, इसका मतलब क्या है, समझ गए ना आप, कि ए बेसिकली एक पॉइंटर है किसी एरे के लिए, उस एरे के अंदर क्या होती है, बेसिकली दस वैल्यू होती है, दस की दस कैसी होती, इंटीजर होती। भाई इससे ज्यादा घुमा फिरा को और कुछ पूछता नहीं है, इतने से कहानी आपकी चल जाएगी, बन जाएगा काम। <clears throat> क्लियर हो गया? बाकी क्वेश्चन आंसर्स करेंगे ना तो कुछ इधर उधर की चीज बच रही है तो वहां पे डिस्कस हो जाएगी, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। तो मेरे ख्याल से पॉइंटर्स में इससे ज्यादा कुछ बनेगा नहीं। अच्छा हाँ, मुझे स्टोरेज क्लासेस डिस्कस करनी है और अभी रिकर्सिव फंक्शन डिस्कस करना था। रिकर्सिव फंक्शन क्योंकि वीडियो में भी नहीं है तो अंडरस्टैंडिंग के लिए रिकर्सिव फंक्शन और रिकर्शन क्या होता है उसको डिस्कस कर लेते हैं। रिकर्शन क्या होता है, और मुझे यार एक चीज आपके साथ एक पावर फंक्शन का छोटा सा कॉन्सेप्ट यूज करना है, वो डिस्कस करना है आपके साथ। चलो, रिकर्शन क्या होता है?
Calling function again and again.
हाँ, अगर एक फंक्शन खुद को कॉल करता है बार बार तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रिकर्शन बोलते हैं। तो if a function calls itself then this process is known as रिकर्शन। उसको हम क्या बोल देते हैं? रिकर्शन बोल देते हैं, है ना। एक चीज तो ये हो गई, ओके। चलिए अब इसका छोटा सा एग्जांपल देता हूं मैं, मेन, ठीक है, और मैंने यहां पे लिख दिया मान लीजिए प्रिंटफ हेलो, है ना, और यहां पे मैंने दोबारा से मेन लिख दिया। अभी क्या होगा, क्या होगा इस प्रोग्राम में? शायद मैंने डेटा स्ट्रक्चर के टाइम पे आपसे ये डिस्कस किया था, लेकिन आज मुझे स्टोरेज क्लासेस मैंने इसीलिए लिख रखी हैं क्योंकि मुझे स्टोरेज क्लासेस डिस्कस करनी है और उसके बाद मैं दोबारा से रिकर्शन का एक दो प्रोग्राम आपसे डिस्कस करूंगा। फिलहाल इस प्रोग्राम की आउटपुट बता दीजिए आप में से कोई भी, anyone from you, what will be the output of this program?
Infinite time hello.
Okay Gaurav,
Stack में स्पेस रहेगा जब तक स्टैक फुल नहीं हो जाता।
Hmm.
hmm very good. देखो बच्चों, अभी वही बात की थी ना हमने, फंक्शन कॉल होता है तो कहाँ जाता है? अपनी डेफिनेशन पे जाता है, ठीक है, और वाप इसका एड्रेस कहाँ पुश कर देता है? स्टैक में, जिससे कि वापस जब आए तो उसकी मदद से वापस आ सके, है ना। क्लियर है? जैसे आप छोटा सा एक प्रोग्राम बना लीजिए फैक्टोरियल के लिए रिकर्शन का, है ना, तो चार पांच बार कॉल करोगे तो वापस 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 जाते हुए वैल्यू रखते हुए सबसे ऊपर तक पहुंच जाएगा, है ना। क्लियर है ये बात या नहीं? शायद ये मैंने वहां पे डिस्कस किया था, नहीं भी किया तो मान लीजिए मैं यहाँ पे कर लेता हूँ मेन, एक छोटा सा प्रोग्राम बना लेते हैं, इंट, मान लीजिए मैंने एन ले लिया और एक फैक्ट नाम के लिए ये बना लिया, ठीक है। अब मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ, इंट रिटर्न करेगा इंटीजर, एफ इसका नाम है और रिसीव कर रहा है एक इंटीजर, ये इसका दे दिया मैंने प्रोटोटाइप, ओके। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, स्कैन कर रहा हूँ एन की वैल्यू। फैक्टोरियल तो आपको पता है क्या होता है फैक्टोरियल,
जी।
है ना। मान लीजिए चार का फैक्टोरियल निकालना है, इसका मतलब चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, ये करना होता है, है ना। तो इसको हम नॉर्मली भी कर सकते थे और with the help of recursion भी कर सकते हैं।
हाँ जी।
रिकर्शन से करके दिखाता हूँ जिससे आपको फंक्शन का कॉन्सेप्ट भी थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से फंक्शन कॉल होता है और वापस कैसे आता है, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, फैक्ट नाम के वेरिएबल में एफ फंक्शन को कॉल करके एन की जो भी वैल्यू थी वो पास कर दे रहा हूँ, ठीक है। और जो भी फाइनल आंसर आएगा उसको हम प्रिंट कर लेंगे, तो प्रिंट एफ परसेंट डी और फैक्ट की वैल्यू को मैं प्रिंट कर दूंगा। ये प्रोग्राम हो गया आपका बंद। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ फंक्शन की डेफिनेशन, इंट एफ इंट किसके अंदर ले लिया मैंने बच्चों, ये एक्स के अंदर ले लिया। यहाँ पे मैंने लिखा इफ एक्स बराबर बराबर है वन के, तो रिटर्न कर दीजिए वन, एल्स मैं रिटर्न कर रहा हूँ क्या, रिटर्न कर रहा हूँ मैं x into f of x, ठीक है। अब इस प्रोग्राम को एक बार चलाने की कोशिश कीजिए।
Minus one.
क्या
माइनस वन आएगा ना?
हाँ f of x minus one कर लेंगे यहाँ पे, क्योंकि हर बार एक एक घटाना भी पड़ेगा, अदरवाइज तो ये यही कॉल होता रहेगा, फिर तो कुछ बनेगा ही नहीं।
हाँ।
ठीक है, अब इसको चला के देखते हैं एक बार। यहाँ पे क्या हो रहा है, मान लीजिए आपने जब ये प्रोग्राम चला, आपने एन की वैल्यू रीड की फोर, फोर का ही निकाल लेते हैं। नीचे हमेशा देखो दो फंक्शन पड़े हैं यहाँ पे प्रोग्राम में हमारे, तो फंक्शन की रनिंग हमेशा कहाँ से स्टार्ट होती है, मेन से, तो मेन में जाएंगे। देखो हमने फंक्शन को डिक्लेयर कर रखा है बट डिफाइन बाहर ही कर रखा है। किसी भी फंक्शन में किसी दूसरे फंक्शन को यूज कर सकते हैं लेकिन डिफाइन नहीं कर सकते। तो बस यहाँ आएंगे, स्कैन किया, एन को चार दे दिया, एफ ऑफ एन यानी एफ ऑफ फोर से ये कॉल होगा, फोर से कॉल होगा, वैल्यू किसमें जाएगी, एक्स में, वैल्यू आ गई यहाँ पे फोर। ओके, अब क्या फोर इक्वल्स टू वन है?
नहीं।
अब देखो जब ये फंक्शन कॉल हो रहा था, मान लीजिए ये एड्रेस टू हंड्रेड है, है ना, तो होगा क्या बेसिकली स्टैक के अंदर क्या पुश हो जाएगा, दो सौ पुश हो जाएगा, है ना। अब ये दोबारा कहां पे गया, इसके डेफिनेशन पे। अब चार बराबर वन के नहीं है तो वरना तो रिटर्न हो जाता वन, एल्स अब ये फंक्शन कॉल हो रहा है x f of x minus one से, यानी यहां पे आप समझ सकते हैं ये क्या लिखा गया, four into f of three से ये कॉल हुआ है। ठीक है, अब ये एफ थ्री क्या चीज है, दोबारा एक फंक्शन कॉल है ना, तो एक दोबारा कहाँ जाएगा, डेफिनेशन पे। मान ले इस टाइम पे इसका एड्रेस तीन सौ था, तो ये इसमें स्टैक के अंदर क्या पुश कर देगा, थ्री हंड्रेड पुश कर देगा एफ ऑफ थ्री का। एफ ऑफ थ्री दोबारा इसको चलाएगा, एक्स की वैल्यू होगी थ्री, क्या तीन बराबर है वन के? सागर बात क्लियर हो रही है कि कैसे चल रहा है? एफ जैसे आपने एफ फोर कॉल किया था तो फंक्शन की डेफिनेशन पे आए, फोर किसमें चला गया, एक्स में। अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, फोर बराबर होता वन के तो, तो रिटर्न हो जाता वन। अभी क्या हो रहा है, four into f of three call हो रहा है। अब जब आप एफ थ्री से कॉल करेंगे तो इस बार एक्स के अंदर कितना गया, थ्री, क्या तीन बराबर वन के है, कंडीशन फॉल्स, तो एल्स इस बार क्या रिटर्न होगा, मतलब इस बार स्टेटमेंट चलेगी return three into f of two. मान लीजिए इसका एड्रेस चार सौ है, ओके, बट अब ये रिटर्न नहीं हो सकता ना, दोबारा से अब ये एड्रेस हो जाएगा पुश और इस बार फंक्शन फिर एफ टू से कॉल हो जाएगा। जब एफ टू से कॉल होगा एक्स में जाएगा टू, टू बराबर है वन के नहीं है, तो इस बार क्या कर देगा, रिटर्न होगा two into f of one. Okay, मान लो ये एड्रेस है पाँच सौ, तो ये पाँच सौ को पुश कर देगा। ठीक है, अब एफ ऑफ वन से कॉल होगा, एफ वन से जब कॉल होगा तो एक्स बराबर वन के है, ट्रू, रिटर्न कर देगा वन। यानी जब आपने वन से कॉल किया था, ये जो कॉल होके आया इसकी वैल्यू वहां से रिटर्न होके क्या आई है, वन, तो वो वापस, अब देखो रिटर्न जब आपने किया है, आप फंक्शन कहां पे जाता है, अब देखो ये थोड़ी है, जब एफ वन ने कॉल किया था, अब देखो आपको लग रहा है रिटर्न हो रहा है तो वापस यहां भेज दो या कहीं पे भी भेज दो, नहीं भेज सकते क्योंकि स्टैक की हेल्प से हुआ था। स्टैक क्या करेगा, ये एफ वन से कॉल हो रहा है इस जगह से, तो ये रिटर्न करके इसकी जगह क्या ला के देगा सागर, वन।
वन।
अब ये हो गया रिटर्न टू, देखो वो पांच सौ को पॉप किया था, पांच सौ स्टेटमेंट पे लाके वन को रख दिया।
अब टू इंटू वन कितना हो गया? टू हो गया। अब ये फ़ंक्शन ये रिटर्न करके कहाँ पहुंचाएगा? स्टैक के पास जाएगा, इससे एड्रेस लेगा, चार सौ एड्रेस पे पहुँचा देगा। तो इसकी जगह क्या ला के दे देगा इसको? टू। ठीक है? अब थ्री इंटू टू रिज़ल्ट आया सिक्स। ये कहाँ जाके रखेगा? स्टैक के पास जाएगा, पता चलेगा तीन सौ एड्रेस पे दे दो, तीन सौ एड्रेस ये रहा मान लो। तो यहाँ पे ये रख देगा छह। अब क्या हुआ? चार इंटू छह, कितना गया? Twenty four. Four into six, twenty four. ये कहाँ रिटर्न करके देगा? जहाँ से स्टैक के पास जाएगा, पता चलेगा टू हंड्रेड लाइन पे। टू हंड्रेड लाइन थी ये। इसको दे देगा दो, कितना? टू हंड्रेड लाइन पे ट्वेंटी फोर। फैक्ट में जाएगा और प्रिंट हो जाएगा ट्वेंटी फोर। सागर, बात समझ में आई क्या? किस तरीके से कहानी चली है? तो यहाँ पे एफ़ फ़ंक्शन ने बार बार खुद को कॉल किया है और कॉल करने के लिए किसका यूज़ किया है?
हाँ सर।
स्टैक का। तो ये क्वेश्चन तो very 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 important question है, मैंने आपको बताया था। फंक्शन कॉलिंग में आप क्या यूज़ करते हैं? स्टैक को यूज़ करते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है? ओके, स्टैक Data structure का यूज़ होता है, ठीक है? चलो, ये वाली कहानी अब आपको समझ में आई होगी। अब देखो सागर, यहाँ पे समस्या क्या हो रही है? प्रिंटफ हेलो। अब हमें क्या लगता है, मेन में दोबारा कॉल हुआ, प्रिंटफ हेलो क्या करेगा? हेलो प्रिंट कर देगा। फिर दोबारा क्या हो गया? मेन कॉल हो गया। फंक्शन कॉल होता है तो डेफिनेशन पे जाते हैं, दोबारा मेन पे जाएँगे। फिर प्रिंटफ हेलो मतलब फिर हेलो प्रिंट हो जाएगा। फिर हेलो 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 हेलो, तो हमें लगता है हेलो प्रिंट हो रहा है इनफाइनाइट टाइम। समझ में आई सागर? लेकिन ऐसा नहीं है, इनफाइनाइट टाइम ये नहीं हो रहा, क्योंकि जब आप फंक्शन कॉल करते हैं किसका यूज करते हैं?
हाँ सर।
स्टैक का। अब स्टैक किसके अंदर क्रिएट होता है भाई? मेन मेमोरी के अंदर ना। तो स्टैक का भी कोई तो साइज होगा, सौ बाइट, दो सौ बाइट, चार सौ बाइट, एक हजार बाइट, एक एमबी, कितना भी। अब एक एमबी हुआ तो उसमें कितनी बाइट होंगी भाई? दो दो बाइट के कितने ब्लॉक बन सकते हैं? एक एमबी का मतलब दस लाख, यानी पाँच लाख बार हेलो प्रिंट हो जाएगा। अगर स्टैक का साइज कितना है, वन एमबी है, तो कितनी बार मोटा मोटा एक तरीके से दो लाख बार प्रिंट, वो दस लाख हो गया मतलब पाँच लाख बार प्रिंट हो जाएगा। समझ में आ रही है बात कि नहीं? बट इनफाइनाइट नहीं आएगा, कभी तो भरेगा स्टैक, चाहे पाँच लाख बार प्रिंट हो चाहे पाँच करोड़ बार प्रिंट हो, कभी तो स्टैक भरेगा। तो ये इनफाइनाइट टाइम नहीं प्रिंट करेगा, हेलो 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 प्रिंट करता रहेगा टिल स्टैक फुल ओवरफ्लो, है ना, जब तक स्टैक ओवरफ्लो होता है। तो ये इसका राइट आंसर है। समझ में आ गई बात? तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ से ध्यान रख लेना। अब हमें मेन मुद्दे की चीज पढ़नी है, उसके लिए दिमाग थोड़ा सा रिफ्रेश करा देता हूं आपको। एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना है आपसे, ठीक है। मेन यहाँ पे सागर और निताश्री आप दोनों के लिए क्वेश्चन है ये पहले, फिर बाकी इन तीनों में से किसी से पूछूंगा। इंट ए इक्वल्स टू, मान लीजिए बस इंट ए हो गया, इक्वल्स टू क्या, या फ्लोट ले लेते हैं, चलो। ठीक है, या चलो इसके ये भी ना लेते, वो तो प्रिंट करते हुए देख लेंगे। पीओडब्ल्यू फंक्शन से मुझे करूंगा मैं पांच गुणा तीन, पांच कॉमा तीन, क्या देता है ये आउटपुट? पावर फंक्शन क्या करेगा ये?
पाँच की पावर तीन।
पाँच की पावर तीन करेगा सर, एक सौ पच्चीस हो
पांच की पावर तीन यानी एक सौ पच्चीस दे देगा, है ना। एक फंक्शन होता है सागर तेरे पास एस क्यू आर टी नाम का, स्क्वायर रूट, इसके अंदर तूने दे दिया मान ले पच्चीस, तो ये तेरे को क्या दे देगा? पांच दे देगा, दे देगा।
पाँच।
ये बात क्लियर है दोनों, है ना। अब सागर मेरे पास क्यूब रूट, या अब क्यूब रूट भी तो कई बार निकालते हैं ना, एक सौ पच्चीस का क्यूब रूट क्या आएगा?
हाँ सर।
पांच आ जाता है ना।
हाँ सर।
तो क्या स्क्वायर रूट से क्यूब रूट तो निकलने से रहा, बट क्या इसका मतलब ये नहीं होता क्या एक सौ पच्चीस की पावर वन बाई थ्री होता है कि नहीं?
हाँ सर।
क्या मैं ऐसा करके पावर one twenty five into one by three मुझे क्या मिलेगा? एक सौ पच्चीस के साथ मैंने क्या लिखा है यहाँ पे एक बार देखिए, वन ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ वन बाई थ्री, क्या आउटपुट आएगी?
हाँ।
फाइव। सागर क्या आएगी?
फ्लोट पे काम करता हुआ सर फाइव।
Five, okay. <clears throat> आकांक्षा क्या आएगी?
फाइव।
आपने वीडियोस देखी हैं जो अभी दो एक दिन की डाली है, पता ना वो वाली वीडियो डली है कि नहीं डली है, खैर। <clears throat> साग वो गौरव क्या आएगी आउटपुट, या प्रदीप बता पहले। प्रदीप कहाँ खो गए? हम्म, पांच आएगी, ओके।
सर पाँच ही आएगी शायद मेरे हिसाब से।
गौरव, गौरव बोल ले भाई कहाँ गया? चलो छोड़ो, पता नहीं इसकी आवाज आ रही है कि नहीं। बट
वन बाय थ्री अब ये क्या उसमें चलेगा क्या फ्लोट में पॉइंट पॉइंट करके ऐसे?
हमें नहीं पता क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा, मैं तो तुमसे जानना चाह रहा हूँ। <laughs> मैं तो बताऊंगा ही अब क्या होगा। अच्छा सागर ये बात बता मुझे, ये लिखा है x बराबर, मैं बता रहा हूँ fifteen upon three plus five into two, क्या आएगा रिजल्ट इसका?
हाँ सर।
फिफ्टीन और अपॉन फोर कर लेता हूं मैं, फिफ्टीन अपॉन फोर है, क्या रिजल्ट आएगा इसका?
ये पंद्रह अपॉन चार ही बता दे सीधा सीधा, पंद्रह अपॉन चार क्या आएगा?
तीन।
तीन आएगा ना,
हाँ सर।
या थ्री दशमलव सेवन फाइव आएगा। इंटीजर अपॉन इंटीजर क्या होता है? रिजल्ट इंटीजर होता है।
इंटीजर।
अगर मैं थ्री अपॉन फोर लिखता हूं तब आंसर क्या आएगा? थ्री अपॉन फोर लिखता हूं तो जीरो आएगा ना।
ज़ीरो।
निताश्री ये बात क्लियर है? तीन को भाग कर रहे हैं आप चार से, तो तीन अपॉन चार में क्वोशेंट क्या आएगा? जीरो, जबकि रिमाइंडर क्या आता? थ्री आता। आता या नहीं आता? ये बात क्लियर है, है ना?
हाँ सर।
अब एक बात बताइए आप लोग, यहाँ पे वन बाई थ्री है, वन बाई थ्री का मतलब integer upon integer, result will be integer. ये क्या दे देगा तेरे को? ये चीज बन जाएगी पावर एक सौ पच्चीस कॉमा जीरो, और किसी की भी पावर जीरो क्या होती है? वन।
जीरो। हाँ वन।
ठीक है, अब चाहे तू इसे पावर में मान ले, मैं ये लिखता ना पच्चीस इंटू वन बाई टू, तब भी आंसर क्या आता तेरा? वन आता। तू जो मर्जी वैल्यू दे दे, मैं पावर एक हजार को भी, एक हजार का भी अंडर रूट निकालता ना तो भी क्या आता? वन आता। आता है नहीं आता? यही चीज अगर आपको करनी होती एक्चुअल में, आप इसको लिख दीजिए पावर फंक्शन एक सौ पच्चीस comma one point zero upon three, तब आपको पांच मिल जाएगा। Float upon integer, result will be float. अरे तुम्हें basically point three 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 चाहिए ना यहाँ पे। अगर मैं अंडर रूट करना चाहता हूं चौसठ का, तो वन बाई टू का मतलब मुझे यहाँ चाहिए पॉइंट फाइव।
हाँ सर।
वो कैसा आएगा? वन अपॉइंट टू लिख या वन पॉइंट वो, या तो लिखो वन पॉइंट जीरो अपॉन टू, या लिखिए क्या वन अपॉइंट टू पॉइंट जीरो, तब भी क्या मिलेगा? फाइव। या आप ऐसे भी लिख देते चौसठ comma one point zero upon two, तब भी क्या मिलेगा? पांच, सॉरी छह ना, अरे ठीक है। या आप पावर में चौसठ into one point zero upon two point zero. Nitashri गलती पता क्या होती है? रूल हमें पता है है ना, बट पेपर में जब चीजें आती है ना तो दिमाग से स्किप हो जाता है। ये चीज ना इंटीजर अपॉन इंटीजर वाला द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है आपके सी के क्वेश्चन में, जहां सॉल्व करने वाली चीज आ रही है, दिमाग में ये इंटीजर वाला रूल रखना। क्या रूल है? रूल क्या कहता है? रूल ये कहता है अगर दोनों इंटीजर हैं तो रिजल्ट होगा इंटीजर, दोनों में से एक भी फ्लोट है तो रिजल्ट होगा फ्लोट। ठीक है, और ये चीज और यहाँ पे ध्यान रख लेना, जैसे 3.0 अपॉइंट टू करूंगा मैं तो डिवाइड में तो ये देगा 1.5, लेकिन 3.0 को अगर 2 से परसेंट करना चाहूंगा तो एरर देगा। क्यों? परसेंट के साथ पूरा पूरा डिवाइड होता है तो जीरो ही आएगा ना, तो बार बार जीरो क्या लेके आना है। तो 3.3 अपॉइंट टू तो ओके फाइन, थ्री परसेंट टू क्या देगा? 1 देगा। रिमाइंडर क्या आ रहा है? 1 आ रहा है। मैं 9% मान लो या 19% 4 करता हूं तो रिजल्ट क्या मिलेगा? 3 मिलेगा, दैट इज फाइन। लेकिन 19.0% 4 करूंगा ना तो एरर है ये। समझ में आ गई बात?
ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। रूल क्या है? इंटीजर अपॉन इंटीजर वाला इंपॉर्टेंट है, क्योंकि घुमा के जब क्वेश्चन देता है ना सॉल्व करने को तो बच्चे यहाँ जल्दीबाजी कर लेते हैं। अब जैसे पावर वाले से आपको समझ में आ गई होगी खेल क्या हुआ है फ़िलहाल, ठीक है? हेलो, बात समझ में आई कि नहीं आई?
Yes sir.
हाँ सर।
आ गई। अब स्टोरेज क्लासेस का थ्योरी वाला पार्ट बता देता हूँ आज, कल इसके ऊपर न्यूमेरिकल कुछ क्वेश्चन करेंगे, तब तक आप फंक्शन एक बार अच्छे से दोबारा से देख लेना वीडियोस, ठीक है? क्लियर है? फंक्शन की थोड़ी अंडरस्टैंडिंग सही कर लो तब तक आप, ओके? अब स्टोरेज क्लासेस फिलहाल पेपर के पर्सपेक्टिव से हम चीजें देख लेते हैं, बट कल इसके ऊपर सुबह मॉर्निंग में कुछ क्वेश्चंस कराऊँगा। स्टोरेज क्लासेस बच्चों खत्म, इसके बाद हमारे पास सिर्फ क्या बच रहा है? Struct and union, that's it. एक क्लास का काम है। कल शाम तक मोस्ट प्रोबेबली, मतलब सुबह स्ट्रक्चर अगर यूज हो गया तो हो गया, है ना? तो स्ट्रक्चर और यूनियन बस एक ही बात बतानी है, कहानी खत्म है। मतलब कल शाम तक आपके क्वेश्चन आंसर के साथ सी खत्म हो जाएगी, फिर सी प्लस प्लस दो तीन दिन में खत्म हो जाएगी, ठीक है? तो मोटा मोटा एक तरीके से सब कुछ हो जाएगा तब तक। चलिए स्टोरेज क्लासेस पहले चीज पढ़ लीजिए। अब स्टोरेज क्लासेस का बेसिकली क्यों जरूरत है हमारी, आकांक्षा कुछ पता है स्टोरेज क्लासेस के बारे में, क्या होती हैं क्या नहीं?
स्टोरेज क्लासेस जो भी हम वेरिएबल से स्टोर करते हैं, मतलब मुझे बस इतना ही पता है कि
हम्म। मैंने आपने अभी कोई वीडियो देखी नहीं है जो मैं डाल रहा हूँ ग्रुप पे? उसके अंदर क्या मैंने हाँ कीवर्ड्स बताए थे, बत्तीस कीवर्ड है वहां पे।
मैंने।
स्टोरेज क्लासेस का थोड़ा सा डिस्कशन किया था कि चार तो स्टोरेज क्लासेस ही आपको दिख रही हैं। और मुझे वो बात इसलिए ध्यान रखी क्योंकि उसके अंदर एक स्टोरेज क्लासेस मिस थी, स्टैटिक नहीं था शायद उसके अंदर, शायद स्टैटिक या एक्सटर्न कुछ तो मिस था। मैंने कहा था चार तो स्टोरेज क्लास होती है, एक तो है ही नहीं इसमें। तो फिर हमने गिनी उसको, तो प्रदीप ने गिना था अट्ठाईस आई थी भाई, तो टोटल बत्तीस होते हैं कीवर्ड्स, तो एक तो वही गायब था। फिर मैंने कह दिया था छोड़ो हम क्या दिमाग लगाएं, कौन सी चीजें गायब है, तो बाकी बत्तीस होते हैं, वो चीज कह दी थी, है ना। फिलहाल स्टोरेज क्लासेस क्यों होती है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये, है ना। आज आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होंगे इस चीज में, तो इसको अच्छे से समझना आप। स्टोरेज क्लासेस बच्चों चार चीजें बताती है। एक काम करते हैं, इसको थोड़ा ब्रेक कर लेते हैं।